दोस्तों नमस्कार, मैं पंडित Brij Bhushan Sharma आप लोगों के सामने एक बार फिर brij future point के सौजन्य से। दोस्तों समय बलवान होता है, समय के अनुसार ही जब इंसान चलता है तो हमेशा ऊंचाइयों पे चलता है। पर ईश्वर की इच्छा के बिना कुछ नहीं होता। नर चाहत होत नहीं और हरि चाहत तत्काल। और ग्रहों का असर सब पे पड़े, पशु हो पक्षी हो चाहे। मैं ये जानता हूं कि नौ ग्रहों का असर होता है। rahu प्रबल व्यक्ति ऐसा नहीं करता और गुरु प्रबल व्यक्ति हमेशा समर्पण का भाव रखता है। सब सोचने का तरीका है। आज मेरा जो थीम है उसके पीछे है Lo Shu Grid में थ्री फाइव सेवन अगर आपका Miss है तो आपको जीवन में क्या क्या परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों हम इन्हें क्षणिक ले जाते हैं, इनका प्रभाव इतना सटीक और उचित बैठता है कि आपको kundali ये खुद देख सकते हैं। आज मैं आपको kundali दिखाना kundali देखना दिखाना सिखा रहा हूं, जिससे आप आने वाले किसी भी क्लाइंट को या किसी भी मित्र को, अपने परिवार के व्यक्ति की kundali को देख के एक उचित निष्कर्ष पर पहुंच सकते हो। Lo Shu Grid एक न्यूमरोलॉजी साइंस है दोस्तों। हर गणना अंकों से होती है। हर व्यक्ति का डेट ऑफ बर्थ, जन्मदिन, आज हिंदुस्तान में क्या पूरे संसार में बर्थडे सबका बनाया जाता है, क्या वहां डेट नहीं होती? जब अंतिम दिन होता है तो क्या वहां डेट नहीं होती? जब बच्चे का जन्म होता है तो क्या डेट नहीं होती? अरे पांच उंगली हैं, दो आंख हैं, दो कान हैं, तो क्या ये गिनती अंकों में नहीं होती? हर चीज का संबंध अंकों से है। सप्तऋषि, चार दिशाएं, एक सूर्य भगवान, एक चंद्रमा, क्या ये अंक नहीं है? तो मैं ये कहना चाहता हूं, कुछ लोगों का मात्र, जिन लोगों के चंद्रमा खराब होते हैं, अजय नहीं सब कुछ बेकार है, ये कहना सब में आसान है। निंदा कौन करता है? जिनका चंद्रमा खराब होता है। जिनका चंद्रमा मजबूत होता है, मजबूत मानसिकता के होते हैं, वो लोग हमेशा कभी निंदा नहीं करते। निंदा करने से हमारी नकारात्मक ऊर्जा की उत्पत्ति बढ़ती चली जाती है। हमें क्या करना है, कैसे करना है, इसका हमें ज्ञान नहीं हो सकता। ये हमारी Lo Shu Grid क्या होती है? जो डेट ऑफ बर्थ ईश्वर ने हमें दी है वो तो नहीं बदल सकती। जो डेट ऑफ बर्थ है वही अंक है, और जो अंक Miss है इसका मतलब यह है कि उन अंकों से हमारे जीवन में किसी भी प्रारब्ध में हमारे द्वारा उसका उचित व्यवहार नहीं हुआ। तो अब हमें क्या करना चाहिए? उन अंकों को ठीक करके अपने जीवन को सरल और सुगम बना के हमें आगे चलना चाहिए। ये सिद्धांत होता है। अब देखिए इनकी डेट ऑफ बर्थ में क्या देखता हूं, एक आठ उन्नीस सौ छियासी। इसके अंदर हम एक एक की जगह आ जाता है, एट एट की जगह जाता है, वन वन की जगह जाता है, एट एट की जगह आता है, सिक्स सिक्स की जगह जाता है, वन एट उन्नीस सौ छियासी। अब इसमें कितने अंक Miss हैं? देखिए ये फोर नंबर होता है, और ये टू नंबर होता है, ये थ्री नंबर, ये फाइव नंबर, ये सेवन नंबर। अब मैं क्या देख रहा हूं इस डेट ऑफ बर्थ के अंदर, इन सज्जन का four two three five seven miss है। अब इनका मूल्यांक क्या हुआ, वन, और भाग्यांक इनका हमने जो टोटल करा, भाग्यांक हुआ सिक्स। दोस्तों शादी से पहले मूल्यांक काम करता है और शादी के बाद भाग्यांक काम करता है। जो मूल्यांक और भाग्यांक का ऐसे समन्वय होता है आपको देखना पड़ेगा। अब मैं इसमें क्या देखता हूं, कुआं नंबर। कुआं नंबर निकालने की बड़ी आसान और सरल विधि होती है। जो हमारा जिस सदी में जिस सदी में हमारा जन्म हुआ है, आप परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, उसका टोटल कर लीजिए। उन्नीस सौ चौरासी, इसका टोटल है one one nine eight six, twenty four, twenty four का मतलब सिक्स, सिक्स नंबर किसका होता है, शुक्र का। अगर ये इंसान का है, मेल का है, तो ग्यारह में से सिक्स लेस कर दो, फाइव कुआं नंबर आ जाएगा। अगर फीमेल का है तो सिक्स में फोर जोड़ दो तो एक नंबर आ जाएगा। ठीक है, अब ये हमारा कुआं नंबर हुआ। कुएं नंबर का क्या इस्तेमाल करते हैं, कैसे करते हैं, क्यों, क्या जरूरत पड़ती है? जब बच्चे का जन्म होता है, जिस तारीख को जन्म होता है, जिस सन में जन्म होता है, उसकी एक डेस्टिनी होती है और वो डेस्टिनी उसका साथ देती है। वो उसका गॉड है, वो उसका भगवान है, वो हमेशा उसका साथ देगा। जैसे हम अपने माता पिता को भगवान कहते हैं, तो हमारा जन्म जिस सन में या जिस समय में जिस अवधि में हुआ है, वो भी हमारा भगवान होता है। हमें जब घर से हम निकलते हैं किसी भी अच्छे काम को, तो हम भगवान को प्रणाम करके निकलते हैं। उसके पीछे उद्देश्य क्या होता है कि भगवान हमारी मदद करे, हे प्रभु हम जिस कार्य से जा रहे हैं वो कार्य हमारा हो जाए। तो जब हम घर से निकलते हैं, निकलने से पहले सुबह उठते ही जो भी आपका कुआं नंबर आए, हथेली की मणिबंध रेखा पे उस अंक को हरे पेन से लिख दो। आप जीवन में कितने ऊंचे पहुंचोगे। अगर इनके पास south east, north east, north west, south west, हम अपनी डेट ऑफ बर्थ से वास्तु को भी देख सकते हैं। अगर हमारी डेट ऑफ बर्थ में जिन अंकों की कमी है वो हमारे घर में वास्तु दोष पाया जाएगा। अगर आप हम इनका सही इस्तेमाल करेंगे तो अच्छे और ऊंचाइयों पर जाएंगे। चार नंबर rahu का होता है। rahu, rahu मीन्स तेजी, rahu मीन्स ज्ञान, rahu मीन्स धुएं में से धुएं को जो झांकने की क्षमता रखता है उसे हम क्या बोलते हैं, rahu. ये क्या है, साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट, दो नंबर चंद्रमा, साउथ ईस्ट। अगर चार नंबर किसी का Miss है, वहां पे वास्तु दोष पाया जाएगा। ऐसे व्यक्ति की जीवन की लाइफ की दिनचर्या खराब हो जाएगी। ऐसे व्यक्ति के पास धन इकट्ठा नहीं हो पाएगा। ऐसे व्यक्ति के पास संतान, पुत्र संतान की उत्पत्ति होने में परेशानी आएगी। ऐसे व्यक्ति की पति पत्नी के सुख में कमी होएगी और ऐसा व्यक्ति कभी प्रेम विवाह नहीं कर पाएगा। अगर प्रेम विवाह करने का प्रयास करेगा, हो भी जाएगा तो वो टूट जाएगा। ऐसे में टॉयलेट स्टोर रूम या भारी चीज या गंदी चीज नहीं होनी चाहिए, टंकी नहीं होनी चाहिए पानी की, टॉयलेट नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा स्थिति होएगा तो यहाँ rahu खराब कर देगा और आपको जीवन में परेशानी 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 आएंगी। जब परेशानियों का सामना ज़्यादा करेगा तो व्यक्ति को दुविधाएं होंगी। अगर चार नंबर Miss है तो हमें क्या करना चाहिए? हमें इस साउथ ईस्ट दिशा को ठीक करना चाहिए। आदमी को अपने पास नीले रंग का रुमाल रखना चाहिए और rahu के जाप करने चाहिए, rahu यंत्र को स्थापित करना चाहिए, गरीब मैले कुचले व्यक्तियों की सेवा करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, तो आपकी साउथ ईस्ट दिशा ठीक हो जाएगी और आपको जीवन में सफलता मिलेगी। साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट क्या है? दो नंबर, दो नंबर चंद्रमा का है। अगर किसी की kundali में दो नंबर नहीं Miss है, उसकी शादी में परेशानी आएगी, शादी लेट होगी, शादी होने के बाद टूटने की संभावनाएं रहेंगी, क्योंकि दो नंबर चंद्रमा का होता है। ऐसा व्यक्ति जवाब देने में माहिर होता है। जब आदमी जवाब देगा तो सास का जवाब देगा, ससुर का जवाब देगा, पति का जवाब देगा और जेठ का जवाब देगा, तो कहीं ना कहीं उसके घर के वैचारिक मतभेद बिगड़ जाएंगे और ऐसे मेल हो चाहे फीमेल हो, रिश्ता टूटने की संभावना बढ़ जाएगी। दोस्तों ये ज्ञान है, इसके द्वारा हम उन सब बातों को सीख सकते हैं जिसको हम जीवन को सरल बना सकते हैं। ज्योतिष, ज्योतिषी कभी किसी का भला नहीं करता। ज्योतिष भला करने के लिए अपने चाबी से ताला खोल के आपको सही मार्गदर्शन कर सकता है। अगर आपके ये विकार हैं, अगर आप इन्हें ठीक कर लेंगे तो जीवन में आने वाली समस्या स्वयं खत्म हो जाएंगी। उसके बाद मैं क्या देखता हूं कि हमें क्या करना चाहिए। स्फटिक की माला पहननी चाहिए। ऐसा व्यक्ति बहुत जल्दबाजी करता है, उतावलापन होता है, भयभीत होता है, किसी पर विश्वास नहीं करता, डर रहता है, जल्दी काम करना चाहता है, हाजिर जवाब चाहता है, मुंह से निकला काम होना चाहिए। तो इस ऐसे व्यक्ति के साथ ये समस्या होती है, क्रोधित हो जाता है। और ठीक कैसे होगा? स्फटिक की माला पहने, चंद्रमा की पूजा करे, रुद्र अभिषेक करे, भगवान शिव की पूजा करे। ऐसा व्यक्ति भगवान शिव का बड़ा प्रिय होता है। ऐसा करेगा तो जीवन में सफल हो जाएगा। अब मैं क्या देखता हूं, three five seven, three five seven किसी के पास है नहीं है तो ऐसा व्यक्ति एकाकी होता है, उसे बाहर जाना पसंद नहीं, वो अंदर ही अंदर घर में रहेगा, कमरा बंद करके रहेगा, उसे समाज से घृणा हो जाती है, उसे समाज के सामने आने में परेशानी महसूस होती है, दिल में घबराहट हो जाती है, डिप्रेशन हो जाता है, ये अकेलेपन के शिकार हो जाते हैं, इन्हें शारीरिक शक्ति कमजोर हो जाती है, फिजिकल फिटनेस वीक हो जाती है, इनके संतान की उत्पत्ति में परेशानी आती है।
कुल मिला के बहुत सी समस्याएं होती हैं और ये बीमार रहते हैं, एकाकी होते हैं, रिजर्व नेचर के होते हैं। अगर किसी कारण से भीड़ में ही पहुंच जाए तो वहां भी एकाकी दिखाई देंगे। इनमें धर्म के प्रति संकुचित विचार होते हैं, ये हमेशा अपने लक्ष्य को पूरा करने में लगे रहते हैं। दोस्तों ये सारी की सारी इनके साथ कारण होती है। अगर इनके साथ ये सारी समस्या हैं तो ये सब चीज़ें उन्हें देखने को मिलती हैं। अब मैं क्या देखता हूँ, इसके लिए क्या करना चाहिए? हमें गुरु को ठीक करना चाहिए। पाँच नंबर बुध का है, बुध को ठीक करना चाहिए। बुध खराब है तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं नस नाड़ियों में समस्या होगी, पेट की समस्या होगी और उसके बोलने में चालने में परेशानी आएगी। और सात नंबर ketu, संतान की परेशानी, बेटे के होने में परेशानी आएगी। अगर बेटा हो जाएगा तो वो उसके काम नहीं आएगा, बेटा उससे दूर रहेगा। तो मैं आ, इनकी इस दिशा भी खराब है और वेस्ट भी खराब है, इसको भी ठीक करने का प्रयास करें। दो पाँच तीन, ऐसी स्थिति में कभी कभी मैंने ये भी देखा है एक मेल या फीमेल में से एक की डेथ हो जाती है। ऐसे व्यक्ति के तलाक होने की संभावना रहती है। दो पाँच चंद्रमा और बुध अगर नहीं है तो उस ना उस पर ज्ञान है और ना उसका ना बुद्धि है। चंद्रमा मन हो गया और बुध बुद्धि हो गया। तो जब उसका मन और बुद्धि काम नहीं करेगा, डिस्टर्ब होता है, तो ऐसे व्यक्तियों के तलाक भी हो जाते हैं। दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने शब्दों में विराम लगाता हूं। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो कर, लाइक और सब्सक्राइब करना। और आपको kundali दिखवानी हो तो मेरी फ़ीस मात्र ग्यारह सौ रुपये है। मेरा मोबाइल नंबर है nine three six eight four three three two seven five. तो मैं आशा करूंगा कि नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर आपसे मिलता हूं कल फिर एक नई वीडियो में और नई सोच के साथ आपके सामने आता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।